पूर्व सांसद anand mohan की रिहाई के खिलाफ आज शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाली है। पहले सुनवाई 8 अगस्त को होनी थी, लेकिन उस दिन नहीं हो पाई, इसलिए तारीख 11 अगस्त तक के लिए बढ़ा दिया गया था। आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस जे एस पारदीवाला और जस्टिस सूर्यकांत की बेंच में यह सुनवाई होगी। सुनवाई के दौरान यह तय होगा कि anand mohan की रिहाई बरकरार रहेगी या रद्द कर दी जाएगी। आईएएस अधिकारी और गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया की हत्या मामले में anand mohan ने करीब 16 साल जेल में बिताए। नीतीश सरकार ने 10 अप्रैल को कारा नियमों में बदलाव कर anand mohan के साथ 26 कैदियों को रिहा किया। anand mohan की रिहाई के खिलाफ पूर्व डीएम की पत्नी उमा देवी कृष्णैया ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की और बिहार सरकार के साथ anand mohan को पार्टी भी बनाया। उमा देवी कृष्णैया की याचिका पर 8 मई को जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जे के माहेश्वरी की बेंच में पहली सुनवाई हुई। उस दिन कोर्ट ने बिहार सरकार और anand mohan को नोटिस जारी किया और अपना अपना पक्ष रखने को निर्देश दिया। इसके साथ ही बिहार सरकार से anand mohan की रिहाई के मूल रिकॉर्ड भी पेश करने को कहा, जिसके आधार पर पूर्व सांसद को छोड़ा गया। बिहार सरकार के साथ साथ पूर्व सांसद ने अपनी तरफ से जवाब जमा करा दिया है। सरकार के हलफनामे में नियमों को बदलने पर जवाब दिया गया है। सरकार ने कहा है कि किसी दोषी की रिहाई इसलिए नहीं रोकी जा सकती क्योंकि उस पर लोक सेवक की हत्या का आरोप है। पीड़ित चाहे आम आदमी हो या खास हो, दोषी की रिहाई हो या ना हो, इसकी वजह नहीं बन सकता। दूसरी तरफ anand mohan ने सुप्रीम कोर्ट में दायर हलफनामे में कहा है कि जेल में उनका आचरण हमेशा अच्छा रहा है। जेल में उन्होंने 3 किताबें भी लिखी हैं, उर्दू में उच्च शिक्षा भी हासिल की है, इसलिए रिहाई का फैसला बिल्कुल सही था। अब सरकार और anand mohan के जवाब से सुप्रीम कोर्ट कितना संतुष्ट होता है वो फिलहाल सुप्रीम कोर्ट में होने वाली सुनवाई में पता चलेगा। सबकी नजरें आज सुप्रीम कोर्ट में होने वाली सुनवाई पर टिकी रहेंगी, क्योंकि सुनवाई के दौरान यह तय होना है कि anand mohan की रिहाई बरकरार रहेगी या रद्द होगी। अगर रद्द हुई तो anand mohan को दोबारा सलाखों के पीछे जाना पड़ सकता है।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।